हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कॉल हिस्ट्री का बैकअप कैसे ले सकते हो। आज के वीडियो के अंदर यही बात करने वाला हूँ। बहुत लोगों को नहीं पता होता है पॉकेट फ़ोन के या फिर किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन में आपको कॉल हिस्ट्री का भी बैकअप लेने का ऑप्शन देखने को मिलता है। बहुत लोगों का नहीं पता होता है। अगर आप भी मोबाइल सेटिंग की मास्टरी करना चाहते हैं, बैकअप लेना चाहते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं बैकअप इस तरीके से लेना चाहते हैं, बैकअप डाटा का बैकअप करना चाहते हो तो कर सकते हो। आज के वीडियो में बात करने वाला हूँ। सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। ये मेरे पास पोको का फ़ोन है। सेटिंग में जाते ही आपको यहाँ पर सबसे नीचे आपको देखने को मिलेगा और सिस्टम। सिस्टम पे आप क्लिक करेंगे। सिस्टम पे जाने के बाद एक बार फिर से बता देता हूँ, यहाँ पे ऊपर नीचे करेंगे, सबसे नीचे जाके सिस्टम दिखेगा यहाँ पर। उसके बाद बैकअप पे क्लिक करेंगे। बैकअप पे जाने के बाद बैकअप नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपको क्या-क्या बैकअप होगा, यहाँ से कॉल हिस्ट्री बैकअप कर सकते हैं, डिवाइस का बैकअप कर सकते हो, और आप यहाँ से फ़ोटो एंड वीडियो को भी बैकअप ले सकते हो, और यहाँ से मैसेज का भी, ऐप्स का भी बैकअप ले सकते हो। बस आप पंद्रह जी बी से कम का ही डाटा का ले सकते हो, ये भी ध्यान रखिएगा। पंद्रह जी बी से ज़्यादा होगा तो आपको जीमेल को चेंज करना होगा, ठीक है। तो इस तरीके से बैकअप ले सकते हो। रिस्टोर करना बहुत ही आसान है। जैसे इस फ़ोन में मैंने बैकअप लिया, इस फ़ोन में मैं यहाँ पे क्या करूँगा, लॉगिन करूँगा, ऑटोमेटिकली इसका डाटा इसमें रिसीव हो जाएगा, शो हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये स्टोरेज होता है इस तरीके से। और ये जीमेल आईडी जहाँ जहाँ जाएगा वहाँ वहाँ डाटा मेरा बैकअप शो होना शुरू हो जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको बैकअप लेना और रीस्टोर करना दोनों ही बता दिया। और बैकअप कैसे लेंगे, सिंपली आप इसको बैकअप नाउ पे क्लिक कर दीजिए और आपका ये जो यहाँ पे डेटा है जो कि लाइन चलना शुरू हो जाएगा। जैसे ही यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा ये वाला ब्लू लाइन, उसके बाद आपका यहाँ पे जो ये भी ऑन कर दीजिएगा, अगर बैकअप नहीं होता है तो आपका कॉल हिस्ट्री का जो बैकअप है वो स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि अभी चल रहा है, इसी प्रकार से आप कॉल हिस्ट्री का बैकअप ले सकते हो। वीडियो पसंद लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।